मस्जिद के अंदर रखे ग्रंथों को आग लगाने की खबर जैसे ही सामने आई, हजारों के संख्या में मुसलमान सड़क पर आ गए और प्रशासन को धमकी देने लगे कि अगर दोषियों को जल्द से जल्द गिरफ्तार नहीं किया जाता है तो पूरे देश का मुसलमान अगले 24 घंटे में सड़कों पर उतर जाएगा, जिसे आप संभाल नहीं पाएंगे। आनन फानन में जहां पर यह घटना हुई थी, वहां हजारों की संख्या में सुरक्षा बल के साथ पुलिस के आला अधिकारी भी पहुंच गए और मौके पर लोगों को समझाने बुझाने का काम शुरू कर दिया। इस घटना के कारण पूरे जिले में तनाव का माहौल है। चप्पे चप्पे पर पुलिस तैनात है ताकि फिर वैसा घटना न हो जाए जैसा भाजपा के पूर्व प्रवक्ता नूपुर शर्मा के पैगंबर मोहम्मद के खिलाफ दिए गए बयान के बाद हो गया था। कहाँ का है पूरा मामला, योगी सरकार ने अब तक संबंधित अधिकारियों को क्या-क्या निर्देश दिए हैं और प्रशासन ने कितने घंटे के अंदर दोषियों को पकड़ने का दावा किया है, जिसके बाद आक्रोशित भीड़ कुछ शांत है, आपको बताएंगे। नमस्कार, मेरा नाम परितोष शाही है और आप Janta Junction देख रहे हैं। पिछले कुछ दिनों से जिस तरह से सांप्रदायिक सद्भाव बिगाड़ने के प्रयास वाले मामले सामने आ रहे हैं, उसे देखकर ऐसा लगता है कि देश के अंदर बैठे देश के दुश्मनों ने बड़े स्तर पर माहौल बिगाड़ने की तैयारी कर रखी है। कुछ दिन पहले का मामला आपको याद ही होगा, जब uttar pradesh के मेरठ में एक मुस्लिम युवक ने शिवलिंग पर गलत काम करते हुए अपना एक वीडियो सोशल मीडिया पर डालकर हिंदुओं को नीचा दिखाने का प्रयास किया था। फिर ठीक वैसा ही मामला हैदराबाद के एक मदरसे से आया था, जब कुछ असामाजिक तत्वों ने मदरसे के अंदर जाकर पूजा पाठ करके माहौल बिगाड़ने का प्रयास किया था। लेकिन दोनों जगह पुलिस ने तत्परता दिखाई, एकदम जल्द दोषियों को गिरफ्तार करके लोगों को नया भरोसा दिलाया कि ऐसे किसी असामाजिक तत्वों को बख्शा नहीं जाएगा जो धार्मिक आधार पर समाज में जहर फैलाने का काम करते हैं, वह चाहे किसी भी धर्म का हो, किसी भी मत या मजहब का हो, अगर गलती करेगा तो प्रशासन चुप नहीं बैठेगी। अब एक और ऐसा ही मामला uttar pradesh के Shahjahanpur से आया है, जहां के एक सैयद शाह फखरे आलम मियां मस्जिद के अंदर घुसकर कुछ लोगों ने वहां रखे धार्मिक पुस्तकों को आग के हवाले कर दिया। यह सूचना जैसे ही लोगों तक पहुंची, हजारों की संख्या में लोग कुछ मिनट के अंदर ही सड़क पर उतर गए और प्रदर्शन करने लगे। नाराज लोगों ने जमकर तोड़फोड़ की और आगजनी भी की, लेकिन uttar pradesh पुलिस ने समय रहते मोर्चा संभाला और घटनास्थल पर वहां के आला अधिकारी बड़ी संख्या में पुलिस बल लेकर पहुंच गए। उग्र होते लोगों को काबू में लाने के लिए uttar pradesh पुलिस ने बल का भी प्रयोग किया, लेकिन बड़े-बड़े अधिकारी प्रदर्शन कर रहे लोगों को समझाने में लगे रहे। स्थानीय पुलिस अधीक्षक आनंद ने लोगों को आश्वासन दिया कि इस घटना में जो भी लोग दोषी हैं उसकी गिरफ्तारी 24 घंटे के अंदर किसी भी हाल में कर ली जाएगी और इस कुकृत्य के लिए जो भी कड़ी से कड़ी सजा हो सकती है वह उसे दे दी जाएगी। इसके बाद वहां खड़ी उग्र भीड़ कुछ शांत हुई। Shahjahanpur के एसपी आनंद ने आगे बताया कि घटना का सीसीटीवी फुटेज सामने आ गया है, मुकदमा दर्ज कर आरोपी की तलाश की जा रही है, जल्द ही पूरे मामले से पर्दा उठ जाएगा। एसपी ने लोगों को शांति व्यवस्था बनाए रखने की अपील की है और कहा है कि जब तक सारे पहलुओं की जांच नहीं की जाती, किसी भी निष्कर्ष पर पहुंचना जल्दीबाजी होगा और यह कहना भी गलत हो जाएगा कि यह काम किसी दूसरे धर्म के लोगों ने किया है। पुलिस इस एंगल से भी छानबीन कर रही है कि किसी इस्लाम धर्म मानने वाले असामाजिक तत्व द्वारा भी यह काम किया जा सकता है और वह इसका आरोप किसी और पर लगाकर यह साबित करने का प्रयास कर रहा हो कि देश और uttar pradesh के मुसलमान अब सुरक्षित नहीं हैं, उन्हें प्रताड़ित किया जा रहा है, उनके धार्मिक ग्रंथों को जलाया जा रहा है। इन सभी पहलुओं पर पुलिस जांच कर रही है ताकि जल्दीबाजी में कोई निर्दोष आदमी इसमें फंस न जाए। हजारों की संख्या में यूपी एसटीएफ अलर्ट पर है। पुलिस को इस बात का भी डर है कि ठीक इसी प्रकार का एक और घटना कुछ दिन पहले हुआ था, जब uttar pradesh के कई शहरों में इस कारण जमकर बवाल मचा था, कई हिंदुओं के घर जलाए गए थे, कई निर्दोष बेवजह मारे गए थे। ऐसी घटना दोबारा न हो, इसकी भी पूरी तैयारी की जा रही है। बाकी अभी हालात काबू में है। पुलिस ड्रोन कैमरे से पूरे इलाके पर नजर बनाई हुई है। बड़े बड़े अधिकारी मोहल्ला मोहल्ला घूमकर हालात पर नजर बनाए हुए हैं। वैसे इस मामले में जो भी दोषी पकड़ा जाएगा उसे ऐसी सजा मिलनी चाहिए कि एक नज़ीर पेश हो, एक उदाहरण बने कि इस तरह का घटिया हरकत करने वाले आगे से ऐसा ना करे और शांति भंग करने वाले जितने भी लोग हैं उनके मन में एक खौफ बैठे। बाकी आगे इस खबर पे जो भी अपडेट आएगा हम आपको बताएंगे। आगे की खबर के लिए Janta Junction देखते रहिए, वीडियो को शेयर कीजिए। Facebook पर अगर आप यह वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो कीजिए और Youtube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कैमरे के पीछे मेरे सहयोगी हैं विशाल। बहुत बहुत धन्यवाद।